जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए जो पिंजरे से उड़ कर पंची नील गगन में जाए पास तेरे उड़ आए जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए कोई शैना भाती है अब याद घर की आती है करे इशारा के रने तुम्हारी जैसे हमें बुलाती है तेरी आद में समा के हम तो तुमसा ही बन जाए पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए मसिल कुछ पले की बात है फिर घर चलना साथ है हाथ में हाथ तुम्हारे बाबा प्यार की बरसात है संगम युग में संग में तेरे हर पल मिलन मनाए पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए अंबर से भी पार है मड़ियों का आगार है परम शांति विश्राम यहाँ पर जोती का भंडार है परमानंद सुधा मैनों से वसधा पर छलकाए पास तेरे उड़ आए जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए जो पिंजरे से उड़ कर पंची नील गगन में जाए पास तेरे उड़ आए जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए अम शांती इस कल योगी दुनिया में हर चीज की कीमत है ज्यान तो बहुत महंगा हुई गया है जोकि बच्चों की पढ़ाई की फीस फिर उसके बाद नौकरी के लिए भी बहुत कुछ देना पड़ता है कोई भी चीज हम लें चाहे अपने से भी लेते हैं तो वो भी सूचता है कि इसके बदले में क्या मिलेगा परंतु संगम युकपर शिव बाबा इस रीत को बदल देते हैं क्योंकि वो सर्वखजानों का मालिक शिव बोला भंडारी हमारे सब भंडारे अविनाशी खजानों से मुफ्त में भर देते हैं जो ग्यान बाबा देते हैं उसके फी नहीं लेते हैं जो गुण बाबा देते हैं उसके बदले हमसे कुछ उम्मीद नहीं रखते जो शक्तियां बाबा हमें देते हैं उसके बदले में ये नहीं चाहते के हम भी बाबा के लिए कुछ करें। तो ऐसा निशकाम सेवाधारी शिव बाबा, हमें भी कर्म अकर्म विकर्म के बंधनों से मुक्त करने के लिए आते हैं। और हमें भी निश्वार्थ, निर्विकारी, निराकारी बनाते हैं। आज के मुडली हमें इश्वरिय ज्ञान के महत्व को समझा रही है। सुनते हैं बाबा के मधर महवाक्य, आज है तेरा तारीक, तेरा मई दूहजार चॉबिस, बाबा के मधर महवाक्य हैं, मीठे बच्चे, तुम यहाँ मनुष्य से देवता बनने की ट्यूशन लेने आए हो, कौडी से हीरा बन रहे हो, ट्यूशन ले रहे हैं, हीरा बन रहे है, वंडरूफल है नहीं पढ़ाई? प्रैश्न है, तुम बच्चों को इस पढ़ाई में कोई भी खर्चा नहीं लगता है, क्यों? क्यों नहीं लगता है खर्चा? उत्तर है क्योंकि तुम्हारा बाप ही टीचर है, गर बाप ही किसी का टीचर होगा, तो अपने बच्चे से फी स्थोणा लेगा, बाप बच्चों से खर्चा यनि फी कैसे लेगा? बाप का बच्चा बने, गोध में आये, तुवर्से के हकदार बने, तुम्हारा बच्चे बिना खर्चे, कौडी से हीरे जैसा देवता बनते हो, भक्ती में तीर्थ करेंगे, दान पुन्ने करेंगे, तो खर्चाई खर्चा, यहां तु बाप बच्चों को राजाई देते हैं, लेते कुछ नहीं है, देते हैं, सारा वर्सा मुफ्त में देते हैं, पावन बनो और वर्सा लो, बस क्या करना है, पावन बनना है, ओम शान्ती, बच्चे समझते हैं कि हम स्ट्यूडेंट हैं, बच्चे भी हैं और स्ट्यूडेंट भी हैं, बाप के स्ट्यूडेंट क्या पढ़ रहे हो, क्या पढ़ रहे हो हम मनुष्य से देवता बननी की ट्यूशन ले रहे हैं बिल्कुल जैसे इंटरेक्शन होती है न वैसे ही बाबा बात कर रहे हैं हम आत्माई परमपिता परमात्मा से ट्यूशन ले रहे हैं अभी समझ गए कि जन्म बाय जन्म अपने को दिह समझते थे न की आत्मा वैलोक एक बाब फरिट्यूशन के लिए और जगां भीज देते हैं सदगती के लिए और जगां भीज देते हैं बाब बोड़ा हुआ तो फिर उनको वानप्रस्थ में जाने की दिल होती है यह पुरानी बात है, आजकल तो किसी की दिल नहीं होती है न अपने पोतों में, दोतों में उलचकर रह जाते हैं परन्तु वानप्रस्थ के अर्थ को कोई जानते नहीं है वानी से परे हम कैसे जा सकते हैं? वानप्रस्थ यानी वानी से परे कैसे जा सकते हैं बुद्धी में नहीं बैठता है अभी तो हम पतित हैं जहां से हम आत्माई आई हैं वहां तुम पावन थे यादारज अबको परमधाम में हम सब आत्माई बेलकुल प्योर थे यहां आकर पाट बजाते बजाते पतित बने हैं अब फिर पावन कौन बनाए दुबारा से कौन बनाए पुकारते भी हैं हे पतित पावन बुलाते हैं तो जिसे बुलाते हैं वही तो पावन बनाएगा न गुरु को तो कोई पतित पावन कह नहीं सकते गुरु करते हैं, फिर भी एक में पूरा निश्चे नहीं बैठता है इसलिए जाच करते हैं ऐसा कोई गुरु मिले, जो हमको अपने घर अधवावान प्रस्त अवस्था में पहुचाए ट्राइ करते रहते हैं, ब्रह्म अब भी ऐसी करते थे, इसलिए तो बारा गुरु किये उसके लिए बहुत युक्तियां रचते हैं जहां सुना, फलानी की बहुत महिमा है, वहां जाएंगे जब तक अंतर तक आत्मा त्रप्त नहीं होती तब तक उस प्यास को बुझाने के लिए कभी यहां कभी वहां भटकती है तो बाबा कहते हैं, जो इस ज़ाड का सैपलिंग है उनको तुम्हारे ग्यान का तीर लग जाता है समझते हैं, यह तो क्लियर बात है बरोबर तुम वानप्रस्थ अवस्था में जाते हो न, कोई बड़ी बात नहीं है तीचर के लिए स्कूल में पढ़ाना, कोई बड़ी बात नहीं है भक्तों को क्या चाहिए, यह भी किसको पता नहीं है अभी तुम बच्चे इस ड्रामा के चक्र को अच्छी तरह से जान गए हो तुम समझते हो, बरोबर बाप नहीं वर्सा दिया था जो अब दे रहे हैं, फिर उसी अवस्था में आएंगे सो तो तुम बच्चे समझते हो पहली मुख्य बात है, पावन बनने के लिए बाप को याद करना सबसे जरूरी बात लौकिक बाप तो सबको याद है पारलोकिक बाप को जानते ही नहीं है अभी तुम समझते हो, अपनी को आतमा समझ, बाप को याद करना सहज ते सहज भी है difficult ते difficult भी है अगर आत्मिक स्थिती में है तो बहुत easy है अगर body consciousness में है तो बहुत difficult है आत्मा इतना छोटा सितारा है बाब भी सितारा है वह संपोर्ण पवितर आत्मा और यह संपोर्ण अपवित्र संपोर्ण पवित्र का संग तारे और अपवित्रता का कुसंग भुरे सो तो एक काही संग मिल सकता है संग चाहिए जरूर फिर कुसंग भी मिलता है आत्मा पहले संग फिर कुसंग फिर कुसंग भी मिलता है पाच विकार रोपी रावन का उनको कहा ही जाता है रावन संप्रदाए तुम अभी बन रहे हो राम संप्रदाए तुम राम संप्रदाए बन जाएंगे फिर यह रावन संप्रदाए नहीं रहेगा पूरी तरह हम पवित्र बन जाएंगे फिर ये पाँच विकार नहीं रहेंगे यह बुद्धी में ज्ञान है राम कहेंगे भगवान को त्रेता युग वाले राम नहीं भगवान को कहेंगे भगवान ही आकर राम राज्ये स्थापन करते है अर्थात सूर्य वंची राज्ये स्थापन करते है राम राज्ये भी नहीं कहेंगे परंतु समझाने में सहज होता है राम राज्ये और रामण राज्ये वैसे तो राम राज्ये नहीं कहेंगे लेकिन समझाने के लिए, कंट्रास्ट दिखाने के लिए ये दो शब्द बोले जाते हैं वास्तव में है सुर्वण्शी राच्य तुम्हारा एक छोटा पुस्तक है छोट छोटे पुस्तक बहुत सारे बने उनमेंसे एक छोटा पुस्तक है हीरे जैसा जीवन कैसे बने अब हीरे जैसा जीवन किसको कहा जाता है मनुष्य क्या जाने हीरे जैसा जीवन क्या होता है दुनिया वाले तो नहीं जानते न सिवाए तुम्हारे लिखना चाहिए हीरे जैसा जीवन हीरे जैसा देवताई जीवन कैसे बने देवता अक्षर एड होना चाहिए तुम फील करते हो हम हीरी जैसा जीवन यहां बना रहे है उच वेल्यू बढ़ती है ना आत्मा की जिच्चमक बढ़ती है आत्मा की अंदर गुण धारण होते हैं शक्तिशाली बनते है यह अनुभव केवल हमारे पास है तो बबा कहते हैं सिवाए बाप के और कोई बना ना सके किताब है अच्छा उसमें यह अक्षर सिर्फ एड करो हीरे जैसा देवताई जीवन कैसे बने तो मासुरी कौडी जैसे जन्म से देवताई हीरे जैसा जन्म सकिंड में प्राप्त कर सकते हो बिगर कोडी खर्चा सिम्पल है ना बच्चा बाप के पास जन्म लेता है और वर्से का हकदार बनता है बच्चे को खर्चा लगता है क्या गूद में आया और वर्से का हकदार बना टाइम लगा बस पैदा हुआ और वर्से का अधिकारी बन गया खर्चा तो बाप करते हैं ना कि बच्चा वो तो बेबी है वो थोड़ना खर्चा करेगा अभी तुमने क्या खर्चा किया है? बाप का बनने में कोई खर्चा लगता है क्या? नई जिसे लौकिक बाप का बनने में खर्चा नहीं आता विसे पारलौकिक बाप का बनने में भी कोई खर्चा नहीं लगता यह तो बाप बैठ पढ़ाते है पढ़ाकर तुमको देवता बनाते है तुम कोई छोटे बच्चे तो नहीं हो वैसे कोई बेबी तो नहीं है तुम छोटे बच्चे तो नहीं हो बड़े हो बाप का बनने से बाप राय देते है तुमको अपनी राजधानी स्थापन करनी है इसमें पवत्र जरूर बनना है राजधानी स्थापन करनी है और इसमें important बात है purity खर्च तो कुछ भी नहीं लगता गंगा पर जाते हैं तीर्थों पर स्नान करने जाते हैं खर्चा तो करेंगे न जाते हैं भक्तिमार के अंदर गंगा के घाटों पर तो खर्चा तो करेंगे न तुमको बाप पर निश्चे हुआ खर्चा लगा क्या खर्चा लगा, तुम्हारे पास सेंटर्स पर आते हैं तुम उनको कहते हो, अब बेहत की बाप का वर्सा लो बाप को इशाद करो बाप है ना, बाप खुद कहते है मेरा वर्सा तुमको चाहिए अगर चाहिए तो पतत से पावन बनो तब पावन विश्यो के मालिक बन सकेंगे यह भी जानते हो, बाप बैकोंठिस थापन करते है समझदार बच्चे अच्छी रीती समझते है उस पढ़ाई में खर्चा कितना होता है यहां खर्चा कुछ भी नहीं उस पढ़ाई में तो बहुत खर्चा होता है यह तो साकार मुरली का टाइम है पर अज की दुनिया में तो बहुत जादा ही खर्चा होता है बच्चों की पढ़ाई अपने आप में एक बहुत बड़ा काम है आत्मा कहती है हम अविनाशी हैं यह शरीर विनाश हो जाएगा बाल बच्चे आदी सब विनाश हो जाएगे अच्छा विनाश हो जाएगा न तो फिर इतने पैसे जो इकठे किये है वे क्या करेंगे क्या करेंगे खयाल तो होगा न कुछ तो सोचा होगा न कोई साहुकार भी होंगे समझो उनको कोई है नहीं ज्यान मिलता है तो समझते हैं इस हालत में पैसा क्या करेंगे ग्यान मिल गया और कोई है नहीं बच्चा आदी तो फिर क्या आख सोचेंगे इस हालत में हम क्या करें पढ़ाई तो है Source of Income बाबा ने बताया था एक इब्राहिम लेंकन था बहुत गरीब था नमेरिका का राश्पती तो बाबा ने कहा कि बहुत गरीब था रात को जाक कर पढ़ता था पढ़ पढ़ कर इतना होशियार हो गया जो प्रेजिडेंट बन गया देखो क्या से क्या पढ़ाई से आत्मा बन जाती है इस दुनिया में भी खर्चा लगता है क्या कुछ भी नहीं बहुत हैं जो गरीब होते हैं उनसे गवर्णमेंट पैसे नहीं लेती है पढ़ने के ऐसे बहुत पढ़ते हैं तो वह भी बिगरफी प्रेजिडेंट बन गया कितना बड़ा पद पालिया यह गवर्णमेंट भी कुछ खर्चा नहीं लेती है यह जो इश्वर यह गवर्णमेंट है यह भी खर्चा नहीं लेती है बस हमें क्या करना है पवित्र बनना है और बाबा का पूरा वर्षा लेना है इतना ही करना है खर्चा कुछ नहीं है समझती है दुनिया में सब करीब है भल कितने भी साहुकार, लखपती, करोडपती हैं वह भी कहेंगे गरीब हैं हम उनको साहुकार बनाते हैं सत्योगी देवी देवताओं के आगे तो सब गरीब है न जो वर्सा बाबा में दे रहे हैं, उसके कमपारिजन में तो यह सब गरीब है न तो बहुते हैं हम उनको साहुकार बनाते हैं भल धन कितना भी हो तुम जानते हो बाकि थोड़े दिन के लिए है हमें बेहद का ग्यान है और हम यह जानते हैं यह सब टैंप्रेरी है थोड़े समय के लिए है यह सब मिट्टी में मिल जाएगा तो गरीब ठहरे न, सारा मदार है पढ़ाई पर बाप बच्चों से पढ़ाई का क्या लेंगे, क्या लेंगे बाप तो विश्व का मालिक है, बच्चे जानते हैं, हम भविश्य में यह बनेंगे मैं आया हूँ यह स्थापना करने बैज में भी यह समझानी है क्या बनना है लक्षमी नारायन बनना है नई नई इन्वेंशन निकलती रहती है शिव बाबा कहते है हमारी जो आत्मा है उनमें सारा पार्ट नोंधा हुआ है जो विकारी पतित बने है उनको बाब आकर पावन बनाते है यह तो जानते हो 5000 वर्ष पहले बाब से विश्व की बादशाही ली थी मुख्य बाद बाब कहते क्या कहते हैं बाबा मुख्य बाद मा मेकम जाद करो हर प्राप्ती का आधार है बाबा की याद तो मुख्य बाद है बाबा को याद करना सम्मुख कहते है रथ मिल गया तो बाब भी आ गए रथ तो जरूर एक फिक्स होगा न यह बना बनाया ड्रामा है ड्रामा प्लान अनुसार बाबा का रथ भी वो करर है चेंज हो नहीं सकता कहते हैं यह जोहरी कैसे प्रजापिता ब्रामा बनेगा दुनिया वाले कहते हैं समझते हैं यह जोहरी था जवहरात एक होती है इमिटेशन अकली जवहरी होती है न एक रियल इसमें भी रियल जवहरात बाब देते हैं तो फिर वह क्या काम आएगी बाबा कौन से जवहरात देते हैं रियल न बिलकुल यह जो ग्यान रतन है न यह सच्चे जवहरात है बाकि दुनियावी ग्यान imitation है यह है ग्यान रतन इनके सामने उस जवहरात की कोई कीमत नहीं जैसे ब्रमा बाबा कह रहे हो यह जो ग्यान रतन है इनके comparison में वो जो दुनियावी हीरे जवहरात है उनकी कोई कीमत नहीं जब यह रतन मिले तो समझा वह जवाहरात का धन्दा तो कोई काम का नहीं तो ये भी सच्चा जवाहरी ही समझ सकता है कि सच्च क्या है जूट क्या है कौन सी चीज शणभंगुर है जाने वाली है और कौन सी चीज सदा रहने वाली है तो अबा कहते हैं यह अविनाशी ज्ञान रत्न एक-एक लाखों रुपयों का है। कितने तुमको रत्न मिलते हैं, कितने मिलते हैं। यह ज्ञान रत्न ही सच्चे बन जाते हैं। तुम जानते हो, बाप यह रत्न देते हैं जोली भरने के लिए। कौन सी जोली, बुद्धी की जोली भरने के लिए, यह मुफ्त में मिलते हैं, पैसे नहीं लगते हैं इसके, खर्चा कुछ भी नहीं, वहां तो, तहां सतियोग की बात कर रहे हैं बाबा, वहां तो, दिवारों, छतों में भी, हीरे जवाहर लगे रहते हैं, उनकी value क्या होग जैसे, यहां के पत्थर, वैसे वहां के हीरे जवाहर, value बाद में होती हैं, वहां तो हीरे जवाहर भी, तुम्हारे लिए कुछ नहीं हैं, यह तो बच्चों को निश्चे होना चाहिएं, बाप ने समझाया है, यह रूप भी है, बसंत भी है, रूप भी है, और बसंत भी है, बसंत, ज्ञान, रूप यानी योग, बाबा का छोटा सा रूप है, उनको ज्ञान सागर कहा जाता है, जूती बिन्दु है, और ज्ञान का सिंधु सागर है, यह ज्ञान रत्न है, जिससे तुम बहुत धन्वान बनेंगे, बाकि कोई अम्रित वह पानी आदी की बरसात नहीं है, पढ़ाई में पानी की बात नहीं होती, कोई वैसा सागर नहीं है, यह पानी की बात नहीं है, पावन बनने में खर्चे की बात ही नहीं, तुमको अब विवेक मिला है, समझते हो, पतत पावन तो एक ही बाप है, अब ये बुद्धी में आ गया है, कि आतमा को पवित्र बनाने वाला एक शिव बाबा है, तुम अपने योग बल से पावन बन रहे हो, जानते हो, पावन बन पावन दुनिया में चले जाएंगे, अब राइट ये है है ये वह है, इन सब बातों में बुद्धी चलनी चाहिए, ड्रामा में ये भक्ती का पाट भी होने का ही है, तो अभी खुद ही बुद्धी लगाओ, कि जो भक्ती में लिखा है, गंगा में स्नान करने से पावन बनेंगे, या फिर जो बाबा ज्यान दे रहे हैं इस ज्यान से, बाबा की याद से पावन बनेंगे, राइट क्या है, रौंग क्या है, भक्ती सही है या ज्ञान सही है या हमें खुदी जज करना है तो वह कहते हैं कि ड्रामा में यह भक्ती का पार्ट भी होने का ही है बाप कहते हैं अब तुमको पामन बन, पामन दुनिया में चलना है जो पावन बनेगा वह जाएगा कंडीशन है purity जो यहां की सापलिंग होंगे वह निकल आएंगे बाकी थोड़ी समझेंगे वह तो दुबन में फसे ही रहेंगे वो तो भक्ती के दुबन में फसे रहेंगे जब सुनेंगे तब पिछाडी में कहेंगे क्या अहू प्रभू तिरी लीला आप पुरानी दुनिया को नहीं कैसे बनाते हो तुम्हारा यह ज्यान अखबारों में बहुत बहुत पढ़ जाएगा खास यह चित्र अखबार में रंगीन डाल दो कलरट पेपर सोते हैं न? और लिख दो शिव बाबा प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा पढ़ा कर स्वर्ग का मालिक यह यानि लक्षमी नारायन बनाते हैं कैसे? याद की यात्रा से याद करते करते तुम्हारी कट उतरती जाएगी आत्मा पर जो जंक लग गई है उतरती जाएगी तुम खड़े खड़े सबको यह रास्ता बता सकते हो के बाब कहते हैं मा में कम याद करो अपने को आत्मा समझो खड़ी खड़ी यह याद देला कर फिर देखो उनका चहरा कुछ बदलता है चेक करो नैन पानी से भीगते हैं जब जिस चीज की तलाश थी वो मिल जाता है तो खुद बखुद नैन पानी से भीग जाते हैं जिस चीज की तलाश कर रही थी आत्मा जनम जनमांतर से जब उसको पहचान हो जाती है कि यही वो मेरा बाप है जिससे मैं कबसे बिच्छडी हुई थी और वही मिल गया है तो अपने आप ही आखों से स्नहे के आसु आ जाते है तो अब कहते हैं तब समझो कुछ बुद्धी में बैठता है पहले पहले यह एक बात ही समझानी है क्या पाँच हजार वर्ष पहले भी बाप ने कहा है मा में कम याद करो नई बात नई है शिव बाबा आया था तब तो शिव जयानती मनाते हैं ना भारत को स्वर्ग बनाने के लिए यही समझाया था के मा में कम याद करो तो तुम पावन बन जाएंगे छुटी-छुटी बच्चियां भी ऐसे बैठ समझाये बेहत का बाप शिव बाबा ऐसे समझाते है बाबा अक्षर बहुत मीठा है स्वीट है बहुत जादा बाबा और वर्षा इतना निश्चे में बच्चों को रहना है यह है ही मनुष्य से देवता बनने का विद्याले देवताएं होते ही हैं पावन अब बाब कहते हैं अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो मन मना भवा अक्षर सुने हैं ना सुने हूं अगर नहीं सुने तो बाब सुनाते हैं बाब कहते हैं मैं ही पतित पावन हूं मुझे याद करो तो तुम्हारी खाद निकल जाए और सतु प्रधान बन जाएंगे महनत ही यह है इसमें बहुत महनत है कितनी बार बाबा रोज रोज कहते हैं लेकिन उसके बाद भी जितनी मेहनत करनी चाहिए, क्या हम उतनी कर पाते हैं, तो इसी लिए बाबा को रोज कहना पड़ता है, तो इसी मेहनत है अपने को आत्मा समझ के बाबा को याद करना, ग्यान के लिए तो सब कह देते हैं, बहुत अच्छा है, फर्स्ट क्लास ग्यान है, परन्तु प्राचीन यूग की बाद कोई जानते ही नहीं है, पावन होने की बाद तुम सुनाते हो, तु भी समझते नहीं, सुनाते हैं पर समझते नहीं है, बाब कहते हैं, तुम सब पतित, तमु प्रधान बन गए हो, अब अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो असल तुम आत्माई मेरे साथ थी ना बिलकुल स्टार्टिंग में असलियत में हम आत्माई बाबा के साथ ही थी मुझे तुम बुलाते भी हो ओ गौड फादर आओ अब मैं आया हूँ तुम मेरी मत पर चलो यह है ही पतित से पावन होने की मत मैं हूँ सर्व शक्तिमान एवर पावन अब तुम मुझे याद करो इनको ही प्राचीन राजयोग कहा जाता है तुम धन्दे आदी में भी भल रहो बाल बच्चे आदी भी भल संभालो सिर्फ बुद्धी योग और सबसे हटा कर मेरे साथ लगाओ यह है सबसे मुख्य बात यह ना समझा अगर यह नहीं सा बात समझी हमने तो गोया कुछ भी नहीं समझा ग्यान के लिए तो कहते हैं बहुत अच्छा ग्यान देते हो पवित्रता भी अच्छी है परन्तो हम पवित्र कैसे बने दूसरों को देख कर सब कहाते हैं बहुत अच्छा है हम कैसे बने हमेशा के लिए यह बात समझते नहीं देवताईं हमेशा पवित्र थे ना सदा पवित्र थे वह कैसे बने यह बात पहले पहले समझानी है यह बात समझानी है कि पावन कैसे बनना है बाप कहते हैं मुझे याद करो याद से ही बाप मिट जाएंगे और तुम देवता बन जाएंगे अच्छा रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग नमस्ते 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 धालना के लिए मुख्यसार पहला स्वयम को गरीब से सहोकार बनाने के लिए बाप से अविनाशी ज्यान रत्न लेने है यह एक एक रत्न लाखों रुपयों का है इनकी वैल्यू जानकर पढ़ाई पढ़नी है यह पढ़ाई ही सूर्स ओफ इनकम है इसी से ओच पद पाना है दुसरा राम संप्रदाई में आने के लिए संपोल्ण पवित्र जो एक बाप है उसका ही संग करना है कुस संग से सदा दूर रहना है सबसे बुद्धी यूग हटा कर एक बाप में लगाना है बरदान है शक्तिशाली याद द्वारा सकिन में पदमों की कमाई जमा करने वाले पदमा पदम भागेशाली भव कैसे बनेंगे पदमा पदम भागेशाली जब शक्तिशाली याद से एक सकिन में पदमों की कमाई जमा करेंगे आपकी याद इतनी शक्तिशाली हो जो एक सकिन की याद से पदमों की कमाई जमा हो जाए जिनके हर कदम में पदम हो तो कितने पदम जमा हो जाएंगे? इसलिए कहा जाता है पदमा पदम भागे शाली जब किसी की अच्छी कमाई होती है तो उसके चहरे की फलक ही और हो जाती है है न? पैसे वाले होते हैं खूब धन हो रहा है, वर्शा हो रही है तो चहरे की चमक बता देती है तो आपकी शकल से भी पदमों की कमाई का नशा दिखाई दे ऐसा रूहानी नशा रूहानी खुशी हो जो अनुभव करें कि हैं न्यारे लोग है ऐसी खुशी हो स्लोगन है ड्रामा में सब अच्छा ही होना है ड्रामा में सब अच्छा ही होना है इस स्मृती से बेफिक्र बाद्शाह बनो ड्रामा पर यकीन होना चाहिए जो हूरा है जो हुआ था और जो हुगा सब अच्छे ते अच्छा होगा है न तो आज सभी इश्वरिय याद में निरंतर रहने का अभ्यास करेंगे सदाकाल किया राज्चे लेना है सदाकाल के लिए पवित्र बनना है तो निरंतर योगी कर्म योगी बनने का अभ्यास भी करना है चेक करना है अपने भीतर कि कौन से कारण है जिसके कारण हमारी बाबा के साथ जो याद की डोरी बंदी होई है वो तूट जाती है उन कारणों को उन बातों को ध्यान में रखकर उनका निवारण करना है चेक करना है क्यों वो मुझे अपनी तरफ खीचती है क्यों बार-बार मेरी बुद्धी वहाँ जाती है चेक करेंगे फिर उन्ही प्राप्तियों का आधार बाबा को बनाकर निरंतर याद का अभ्यास बढ़ाते चाहेंगे तो सारा दिन चेक करेंगे और फिर बीच बीच में चेंज करते चाहेंगे कर्मयोगी बनने का अभ्यास करेंगे चा, ओम शांति कि जुड़ गई है मन के तार तुमसे शब्तियां मिल रहे अपार तुमसे भागय के द्वारे खुले हमको हमारे मिले आए जीवन में ये वहार तुमसे ओ बाबा जुड़ गई है मन के तार तुमसे शब्तियां मिल रहे अपार तुमसे माता पिता सद्गुरु सखा तुम्ही तो एक हमारे हो शिक्षक तुम्ही रक्षक तुम्ही दिल के तुम्ही साहरे हो मिला सारे रिष्टों का प्यार तुमसे ओ बाबा जुड़ गई है मन के तार तुमसे शब्तियां मिल रहे अपार तुमसे दुनिया से दू तारो केगा तुम मुझे ले आये हो काटों से दूर पूलों के चांग मैं मुझे बिठाए हो किरनों की बाहों का तुमसे ओ बाबा जुड़ गई है मन के तार तुमसे शब्तियां मिल रहे अपार तुमसे भाग्य के द्वारे खुले हमको हमारे मिले आये जिवन में बाहार तुमसे ओ बाबा जुड़ गई है मन के तार तुमसे शब्तियां मिल रहे अपार तुमसे जुड़ गई है मन के तार तुमसे